वेलकम बैक टू एनदर यूटूब वीडियो जिसमें हम बात करने वाले हैं बेस्ट ब्लागिंग 5G फोन अंडर 20,000 के बारे में आप लोगों में से काफी सारे लोगों ने पिछले वीडियो पे कमेंट किया था कि सर एक वीडियो इस पर लेके आए कि 20,000 के रेंज में कौन स आपको काफी अच्छे अच्छे फोन देखने को मिल जाएंगे लेकिन अगर आपका बजट सिर्फ 20,000 ही है तो आप इनमें से कोई भी एक फोन सेलेट कर सकते हैं और गाइस अगर आप चाहते हैं कि मैं बेस्ट ब्लागिंग फोन अंडर 30,000 पे एक वीडियो लेके आओं त इस वीडियो में मैं आपको जो भी फोन सजेस्ट करने वाला हूं वो सारे फीचर्स आपको इन फोन में देखने को मिल जाएंगे अग्याइस हमारी लिष्ट है हमारी लिष्ट में हमने सबसे पहले नमबर पे रख्खा है पोको का एक्स फाइब फोन अगर आम इस फोन के 17-inch की एक डिस्प्ले देखने को मिलती है और जिए जो डिस्प्ले होगी है वो 120-2040 की DPI की डिस्प्ले होगी जो की काफी अच्छी डिस्प्ले मानी जाएगे और साथी साथ जहां पर आपको गोरिला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी देखने को मिल जाता है अगर हम इसके रियर कैमरे की बात करें तो जहां पर आपको 48 मेगा पिक्सल का 10 टाइम जूम वाला काफी बेहतरीन वाइड अंगल कैमरा देखने को मिल जाएगा और साथी साथ जहां पर आपको 8 MP और 2 MP का माइक्रो कैमरा भी देखने को मिलता है और अगर हम इसके वीडियो रिगार्डिंग कैप सिटी की बात करें तो यह आपको फूल एच्डी में 30 अपिस तक वीडियो सूट अगर हम इसके बैटरी लाइब की बात करें तो जहां पर आपको पाँच एर मेंज की काफी पावरफूल बैटरी देखने को मिलेगा और साथी साथ जहां पर आपको 33 वाट का फास्ट चार्डिंग सपोर्ट भी देखने को मिलेगा सो गाइस हमारी लिस्ट में जो दूसरे नुमर पर फोन है उस फोन का नाम है Realme 10 Pro 5G यह जो फोन है जे भी फोन काफी बहतरीन आपको काफी डिसेंट स्पेसिफिकेशन देता है जहां पे भी आपको स्नेपडरेगा 695 का अक्टा को प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा अगर अगर हम इसके रियर कैमरे की बात करें तो यहां पे आपको 108 मेगा पिक्सल का खाफी बहतरीन कैमरा देखने को मिलता है और साथी साथ इस फोन में आप 6 तक अपना डिजिटल जूम कर सकते हैं और यहां पे आपको 2 मेगा पिक्सल का डेप सेंसर भी देखने को मिल जाएग और साथी साथ आप फ्रन्ट कैमरे में भी 30 अपिएस पे फूल एस्टी में वीडियो सूट कर सकते हैं अगर हम इसके बैटरी की बात करें तो यहां पे आपको पांच चेर में इसकी पाउरफुल बैटरी देखने को मिलेगी और साथी साथ यहां पे आपको 33 वार्ट का फ् वड़ा सा इंक्रीज करना पड़ेगा हलाकि मैं जो यह सैमसंग का फोन बता रहा हूं यह काफी डिसेंट फोन है लेकिन यह एक परफेक्ट फोन नहीं हो सकता है ब्लागिंग के लिए अगर हम इसके परफर्मेंस की बात करें तो यहां पे आपको सैमसंग 1330 का आक्टा को प्रोसेसर देखने को मिलता है अगर हम इसके डिस्प्ले की बात करें तो यहां प्यापको 6.6 एंग की डिस्प्ले और 19 तो यहां पे आपको 50 MP का बहतरीन रियर कैमरा देखने को मिल जाएगा जो की 10X तक डिजिटल जूम आपको देखने को देगा और साथी साथ यहां पे आपको 2 MP का अगर आप 30 MP के फूल एच्टी वीडियो सूट कर सकते हैं अगर आपको तेरा मेगा पिक्सल का एक वाइड एंगल लेंस देखने को मिल जाएगा और साथी साथ आप फ्रण्ट में भी 30 MP में फूल एच्टी वीडियो सूट कर सकते हैं अगर आप इसके बैटरी की बात करें त सिर्फ 15 वाट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलता है हमारा जो चौथा फोन है वह फोन है यह जो फोन है काफी डिसेंट फोन है इस पर भी आप इन्वेश्ट कर सकते हैं और 20,000 के रेंज में मेरे नजर से सबसे बेश फोन यही होगा अगर हम इसके परफार आप नाच भी देखने को मिलता है अगर हम इसके रियर कैमरे की बात करें तो रियर कैमरे में आपको 50 Mpx का प्रैमरी कैमरा और 2 Mpx का डेफ्थ सेंसर देखने को मिलेगा और साथी साथ यहां पे आप 30 अपिस में फूल एश्टी वीडियो सूट कर सकते हैं अगर हम इसके बैटरी की बात करें तो यहां पे भी आपको 50 Mpx का एक पाउरफुल बैटरी देखने को मिलेगा और साथ ही साथ यहां पे आपको 18 Watt का फास चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलेगा हमारे लिस्ट में जो पाच्व फोन है वो फोन है Oppo A28 यह भी फोन काफी अच्छा है और मार्केट में भी वो फोन को काफी ज्यादा कंपटिशन दे रहा है अगर हम इस फोन के परपार्मेंस की बात करें तो यहां पे भी आपको Mediatek Dimensity 700 Aptacore प्रोसेसर देखने को मिलेगा दिस्प्ले की बात करें तो यहां पर आपको 6.56 Rich का display देखने को मिलेगा यहां पर बात करें आपको Ihnen BPC Mac अगर मेंगे देखने को मिलेगा하न गॅर्छा इंड़ आप extra नेपैस देखने को मिलेगा I am अगर आपको आठ मेगा पिक्सल का वाइड एंगल लैंस देखने को मिलेगा और साथ इस पर भी फ्रन्ट कैमरे में आप 30 अपीस पर अपना फूल एच्टी में वीडियो सूट कर सकते हैं अगर हम इसके बैटरी की बात करें तो यहां पे आपको पांच चाहरे में इसकी पाउरफूल बैटरी देखने को मिलेगी और साथी साथ 33 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ड भी देखने को मिलेगा हमारी लिस्ट में जो सबसे आखरी फोन है वो है मोटरोला एज फुट्टी लाइट यह जो फोन है काफी बेहतरीन काफी दमदार फोन है तो आप चाहें तो इस फोन को भी पर्चेस कर सकते हैं अगर हम इसके परफरमेंस की बात करें तो यहां पे आपको क्वाइट गैम स्नाइप ड्रेगान 695 का आक्टा को प्रोसेसर देखने को मिलता है जो कि बाकी फोन की तरह ही दमदार है अगर इसके डिस्प्ले की बात करें तो यहां पे आपको 6.28 इंच की डिस्प्ले की अब तक के सारे फोन में सबसे बेस्ट कैमरा है और साथी साथ इस फोन में आप फूल एच्टी में 60 एपिस पे वीडियो सूट कर सकते हैं अगर हम इसके फ्रंट कैमरे की बात करें तो फ्रंट कैमरा भी यहां पे आपको 32 मेगा पिक्सल का देखने को मिलता है और दूस्तों यह थे हमारे सारे फून , इन में से आप फिल्ट न कर सकते हैं कि कौन सा फोन आपके बेस्ट होगा क्यों सा फून आपके बजट में होगा इन सारे प्रोड़क्त के लिंक मैं आपको डिस्विर्प्टzon बाक्स में दे दू़ंगा आप चाहें तो वहां से जाके कर सकते हैं आपको इस वीडियो से काफी ज्यादा हेल्प मिला होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद दे तो लाइक करें अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर किसी दिन किसी और वीडियो के साथ तब तक लिए जाहिन पंद मात्रम